अब हर्याना के अंदर सभी सरकारी भरतियों के लिए एक common interest test होगा जी हाँ आप लोगों ने साइध इस newspaper की cutting को पहले ही पढ़ लिया होगा पर मैं आपको इस वीडियो में थोड़े हलके सब्दों में समझाने वाला हूँ कि इसका meaning क्या है जिसे आप हर्याना CETB कह सकते हैं देखिएगा दोस्तों इसमें main दो बात है आप सभी को पता होगा कि हर्याना के अंदर mainly दो department है जिनके अंदर कुछ exam होते हैं हर्याना की group A, group B, group C, group D post के एक तो HSC जिसे आप बहुत अच्छे से जानते हैं हर्याना स्टाफ सेलेक्शन कमिशन और एक है HPSC यानि की हर्याना Public Service Commission हर्याना लोक सेवा आयोग अब देखिए क्या होता है कि जैसे for example group A की बात करता हूँ HCS की बात करता हूँ तो या DSP की बात करता हूँ कुछ ऐसी post के लिए तो group A के लिए जो HPSC है यानि की हर्याना Public Service Commission है ये जिम्मेदार है लेकिन बाकि जैसे आपका ग्राम सचीव है पटवारी है या पुलिस है या कलरक है इन post के लिए जिम्मेदार है HSC अब क्या है दोनों के अंदरी जब हम लोग form भरते हैं तो हमें क्या करना पड़ता है कि हमें बार बार registration करना पड़ता है जितनी भी बार notification आता है जितनी भी बार post का notification आता है अब होता तो क्या है डिपार्टमेंट तो कॉमन ही है डिपार्टमेंट तो या तो HSC है या HPSC है अब फॉर इचसे ने कलरक का फॉर्म निकाला तो हम लोगों ने क्या किया उस नोटिफिकेशन के लिए अपने नाम अपने पापा का नाम एडरस वगरा वगरा और फीस के आता है मालने तें इस बार बीचार्टमेंटिया का फॉर्म ओजाता है फेड़ से यही प्रॉसेजर हुआ तो इसका मतلب क्या उओऊ इसमें तो हमें हर बार जो है वो चलान कटवाना पढ़ रहा है मतलब क्या है पैसे देने पढ़ रहे हैं हर बार हमें अपनी personal information भी देनी पढ़ रही है लेकिन अब ऐसा नहीं होगा इस good governance day यानकी 25 दिसंबर 2020 को हमारे मुख्यमंत्री जी ने एक portal launch किया है जिसका नाम है one time registration portal और यह portal जो है यह 3 जनवरी 2021 21 से active होने वाला है इसका मतलब है कि अब आपको एक ही बार जो है registration करना होगा और आपको multiple time अपने personal information नहीं देनी पड़ेगी और सबसे अच्छी बार आपको बार बार fees भी pay नहीं करनी पड़ेगी criteria for example बात करते हैं एक साल के अंदर एक साल का अगर वो criteria रख देते हैं तो वो उसी आपका password और ID से जो है आने वाले जितने भी form होंगे उनको आप लोग जो है apply कर सकेंगे और आपको बार बार जो है fees नहीं pay करनी पड़ेगी ये तो है एक number बात दूसरी बात जो है इस newspaper cutting में ये हमें समझ में आ रही है कि हमें एक ही बार paper देना होगा common interest test होने वाल test को pass करना पड़ेगा phase 2 department के तरफ से लिया जाएगा for example अब civil engineering है तो civil engineering का department वो कैसे करता है कि skill test लेता है या return test लेता है mock test है interview है whatever वो department की मरजी होगी लेकिन CET सब के लिए common होगा वो इसकी कुछ time के लिए validity होगी और तब तक जो है आप लोग regarding जितने भी notification आती है उनके अं पे इन सभी के लिए एक सबसे खास बात है वो यह है कि परिवार पहचान पत्र की आवशकता है तो मेरा आप से कहना है कि आप कोशिस करके जल्दी से जल्दी अपना परिवार पहचान पत्र जरूर बना लीजिएगा हर्याना के बिजली विवाग में भी बनते हैं हर्याना एक अच्छा या एक positive बात जो है वो मैं आपको बता देता हूँ उसका conclusion क्या होगा अब तक HSSC के अंदर at least syllabus हमें define नहीं किया गया है ये तो मैं कहीज रखता हूँ ये तो बात आपको भी पता है और सबसे बड़ी problem आप सभी बच्चों के इसी बात की आ रही है कि यार syllabus नहीं पता तुम त्यारी किस चीज़ की करें number of question computer के कितने है number of question जिक के कितने है reasoning के कितने है ये बात अभी किसी को नहीं पता तो problem यहीं आती है किस level का आता है ये भी नहीं पता है क्या-क्या points हमें पढ़ने है तो अगर CET हो रहा है तो confirm सी बात ये भी होई जाएगी कि ये पहले से syllabus भी तो define करेंगे ये एक यहां पर positive बात है थोड़ा पढ़ना आसान हो जाएगा और आप लोग एक यूँ कहिएगा ना targeted होके पढ़ाई करेंगे तो हो सकता आपका syllabus जल्दी पूरा हो और syllabus के साथ साथ आपका selection भी बहुत जल्दी आप लोग पा ले तो यहां एक positive बात है ये अब सरी ये कब से शुरू होगा तो देखो तीन तारिक से तो ये portal activate हो रहा है तो ऐसा देखने को मिल रहा है कि नए साल के अंदर ऐसी संभावना है मैं पका नहीं कह रहा हूँ ऐसी संभावना है कि आपके फैबरी या मार्स तक आप लोगों को इसका notification देखने को मिल जाए पहला common interest test देखने को मिल जाए अब यहां एक सबसे बड़ा doubt यह होगा कि सर हमारे पहले जैसे ये गराम सचीव का paper होगा अब तो इसके बाद में जैसे पुलिस है ये पहले form जो भरे होए हैं उनका क्या होगा तो देखो उन पे ये कोई भी rule लागू नहीं होने वाला है जो पहले form भरे जा चुके हैं उनके तो जिस तरीके से paper होने वो तो होंगे ही होंगे अब आगे जो भी आपका paper होगा या अभी for example से color की नई vacancy अगर आती है या कोई ऐसी vacancy निकालती है आगे जो भी new होगा उन पी ये rule जो है वो apply होने होंगे तो इतनी बात आप याद रख लीजिएगा hopefully आप लोगों को ये जो बात है ये समझ में आ गई होगी होगी ये उमीद तो यही मेरी भी है और उमीद आपकी भी यही है महनत अपनी जो है वो बरकरार रखिएगा चलिएगा इसी सुब कामनाओं के साथ मैं अलविदा लेता हूं Star IQ YouTube चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा धन्यवाद